श्री रामचंदर प्रिशाद सिंगी बहुत बहुत धन्यवाद वाइस चेर में महुदिया मैं आदेनिये बित्मंत्री जी को बहुत बहुत बधाई देना चाहता हूँ कि उन्होंने जो बजट प्रस्तूत किया है वो विकास वनमुख है क्रोथ औरियंटेड है इसके लिए मैं उनको बहुत बहुत बधाई देता हूँ मैं सुन रहा था भारत के पूरुव वित्मंत्री जी का नौ बजट उन्होंने प्रजेंट किया इस हाउस में मुरार जी दिसाई जी के बाद उनका दूसरा नंबर है लेकिन आंति में जो वो कह रहे थे तो मुझे थोड़ा अच्छा नहीं लगा वो चर्चा कर रहे थे क्लास की और मास की उनका कहना था कि जो संसाधन है जो पैसे हमारे हैं वो जाने चाहिए मासेज के पास क्लासेज के पास ने तो class और mass का तो समझ में आता है चुकि खुद भी Harvard में पढ़े हैं तो class है ना कोई mass तो है नहीं जरूरी है और देखिए हम लोग तो JNU में पढ़े हैं हमारी बित्रमंत्री दी भी पढ़े हैं तो हम लोग तो mass वाले हैं लेकिन मैं बता दूँ बता दूँ कि आप बात कर र अजार करोर रुपे दिए आप जरा समझेए आपने तो एक रुपय ने दिया था तो कम सकम कहां पहुंचे हम लोग 014,000 करोर पर पहुंचे हैं और आगे और पहुंचेंगे आप क्या कह रहे थे कह रहे थे वापस नहीं रहे हैं आप आप ये भी जरा जान लिजिए वो क् कर रहे थे मास की पूरा का पूरा ये हमारा जो सी और ओबी सी का जो बजट है जो इस बजट में दिया हुआ पचासी हजार करोर किस क्लास को जाएगा हमारा जो स्टी है तिरपन हजार छे सो करोर किस क्लास को जाएगा वो मास नहीं है क्या हमारा जो दिव्यांग है जिनको 9000 करोड रुपे जाएने वो क्या मासां की क्लास है पूरा का पूरा हमारा जो देख लिजिए अगरिकल्चर का बजट 1.60 लाग करोड का कहां जाएगा और 1.23 लाग करोड जो ग्रामीन विकास का है वो कहां जाएगा जनाब इतना ही नहीं आपको चिंता किसकी है चिंता है य इसलिए मास और क्लास की बात मुत करें यह सरकार है ही ग्रामीन इलाकों के लिए काम करने के जरा आप देखिए शीच को आपको सबसे पहले किसानों किस बात के धन्यवाद देना चाहिए जो आज तक आप इने दिया नहीं है पहली वार इस देश में हमारा जो पूरा का 311 मिलियन टन हुआ था क्या किस ने किया उसी किसान ने किया और इसका मतलब क्या होता है कि हमारा पूरा का पूरा अगरी कल्चर का जो डैपर्सिफिकेशन हो रहा है और जो हमारा होटी कल्चर का प्रड़क्शन रेकॉर्ड हुआ है इसे फाइदा क्या हुआ ना लगों सि खाते तो दाल नहीं रोटी खाते तो तो सब्जी नहीं और नन भेज का तो छोड़िये इमत लेकिन आज कह रहे थे और भी हमारे बर्माजी भी बोल रहे थे कि ग्रामीन इलाकों में कंजम्शन दस परतिशत नीचे चला गए बर्माजी और पुर्वित मंत्री जो चले गए आप लोग तो नहीं जाते हैं मैं गाओं में ही रहता हूं और मैं अपने गाओं में देख रहा हूं कि पहले जितना लोग खर्च करते थे और खाते थे उससे ज्यादा कर रहे हैं मेरा गाओं बिहार में कोई बाहर नहीं है और आप कह रहें क्लास और मास की निट्रिशन ल जो बजट है वो कहाँ जाए इसलिए समानग्षिक्ता से हट एक बाद जरूर कह रहे थे और इसके फिर मैं वित्मंत्री जी को बढ़ाई देना चाहूंगा आप कह रहे थे इसको टैक्स टेरोरिज्म कह रहे थे अम्भी इंक्रम टेक्स डिपार्टमेंट में रहे हैं टेक्स टेरिरिजम ये क्या है कि साथ लोगों की एक सोच है कि बहुत सारे जो सिविल कानून है उसमें क्रिमिनल लाइवलिटी आ गई लोग घवराय हुएं तो आप बजट में पढ़िए मैं बधाई देना चाहता हूं कि एक पूरा का पूरा इस पर एक स्टड़ी किया जा रहा है कि जो कंपनीज लो हैं जो और भी लोज हैं उसको ठीक से लाइज किया जाए जिससे कि लोगों के मन में किसी परकार का भाई ने रहे हैं वो अपना बिजनेस करें ब्यापार करें लेकिन अब गलत काम करेंगे तो कहां जाएंगे जगा तो एक ही जगा होती है इसलिए इस सरकार को हम बधाई देना चाहते हैं और इसलिए भी बित्मंत्रज को बधाई देना चाहते हैं कि पहली बार आपने एक और कानून की चर्चा किया और खास करके हमारे जो महला से सक्तिकरन के लिए जो हमारी करना चाहिए मैं आपको बधाई देना चाहता हूं कि आपने इसमें भी एक टास्क फोर्स बनाने के प्ता है और इसकी रिपोर्ट आएगी कि हमारे जो हमारी बच्चियां है उनका जो हम जिस मैं वो बच्चे जब साधी होती है इसके एज पर भी कोई विचार होना चाहिए कि भी आपने कमीटी बनाई है यह एक अच्छी सोंच है तो इसके लिए भी मैं आपको बधाई देता हूं और आज आप देख लिजी आप कहिए किया है बजट में बजट में सिर्फ और सिर्फ चर्चा किसकी है तो ग्रामीन इलाके कि आप जरा सब जान रहे हैं हम लोग उ कापत 4500-500 मेगावाट था आज उसी बिहार में 5000 मेगावाट के दा कापत है बिजडी कहां कापत नी हो और बधाई में देना चाहता हूं वित्त मंत्री जी को और बगल में रेल मंत्री जी भी बैठे हुए यह बहुत अच्छी सोच है आप लोग कि जो हमारा पूरा का पू अच्छी के लिए उसका यूज करने जा रहे हैं इसके लिए बहुत-बहुत धन्यवाद है साथ ही आपने किसानों को भी समय लाया है और अपने क्या कहा है किसानों के लिए जो फैलो लैंड है जिस पर उखेती नहीं करते हैं उस पर भी हो सोलर प्लांट लेकर करके उर्ज मेरा अनुरोध होगा वित्मंत्री जी से कि बिहार में खास करके हमारे नॉर्दन बिहार में बहुत सारे हमारे वाटर बाडीज है बहुत बड़े-बड़े बाडीज है और उस पर स्टडी भी हुआ है किस प्रकार वहां पर सोलर उज्या का किया जाए जिसमें कि नीचे खाना का भी पालन हो जाए उभ्याव हो जाए अव उपर हम उसको जो है सोलर पावर कैसे उसको करेंगे तो हम चाहेंगे कि इसको भी करने से निश्यत रूप से जो हमारे किसान है उनकी आमदनी बढ़े दूसरा एक और चीज के लिए में बधाई देना चाहता हूं बहुत यह दो ही लाइन लिखा हुआ लेकिन उसमें बहुत चिपा हुआ यह पूरा का पूरा जो इनलाइन वाटर जो हमारा इनलाइन यॉट्टर वे वण है जिसमें हमारे बिहार आता है इलहावाद से हाल्दय तक जाता है उसके दोनों किनारें पर आपने मैं प्रधान मंतिरी दन्यवाद देना चाहता हूं अभित्मंत्री जी को कि आपने अर्थ गंगा प्रजेक्ट लाए यह साधारन सोच रही है यह पूरा का पूरा जो हमारा इलाका है वर्जीन इलाका है जिसके दोनों वैंक पर आगे चल करकरके एकनोमिक एक्टिवीटी होगी सिर्फ पर ध्यान यही रखना है कि एकनोमिक एक्टिवीटी इस प्रकार की हो जिसे हमारा इंवार्मेंट डिग्रेडेशन भी नव लेकिन आप समझें से कितना ज्यादा विकास का अवसर प्राप्थ हो और मैहें पर कहना चाहूंगा बिहार म इसके नेता हम और 31 वावु हैं उनको मैं बधाई देना चाहता हूं कि एंडिया की सरकार पहली बार विहार में गंगा का जल गया पहुचाने जा रही है इसाधारन बात नहीं है और यह सोच है और उससे आप देखिए कि जब आप गया में जाएंगे गया तो आप जानते ह और एक बात के लिए और में धन्यबाद देना चाहूंगा और वो यह है कि आपने जो पूरा का पूरा आज देखिए आज टमाटर अनियन जिसको प्याज कहते हैं और आल इस तीनों को कीमतों के लिए हमें साथ तवाही मची रहती है और जिस समय इसका उत्पादन होता है और जिस समय तक चार-पांच महिने के बाद इसका रेट बहुत बढ़ जाती है माने मित्मंत्री जी आपने ना सिर्फ जो पूरा का पूरा हमारा जो स्टोरेज की विवस्था उसको अपने लाइन अप किया है रेलेवे को भी लाया है सिविलेशन को भी लाया और सबसे लाख सेल्फ घ्रूप मतलब करीब करीब 6,6,606 लाख लोग हमारे जीवका से जुड़े हुआ है और बिहार में हमारे साथे 9,9,000 हमारे सेल्फ घ्रूप है और करीब करीब 1,001 लोग पहुंचने जा रहे है आज आप जान लिए यह साधारन उकलब दी नहीं है जो काम में रहती थी आज बैंकों में जाती है बैंक से डील करती है और पूरी की पूरी एक्टिवीटी बढ़ रही इसे निरास होने की जरूप नहीं है महिला इंपावर्मेंट उससे हुआ है उनकी आमदनी भी बढ़ेगी और खास करकर की आगे आने वाले समय में जो महिला उनको संख्या बढ़ेगी और इससे हमारे देश को फाइदा हो रेलवे में एक और अच्छा काम आपने क्या किया है एक अच्छा काम यह भी आपने किया है कि पाहली बार आपने जो पूरा का पूरा रेलवे है उसमें रेल मंत्री राम जिलास भागों भी रहे हैं हैं भी पूरा का पूरा डिपार्टमेंटलिजम चलता थे ठिक कह रहे थे वो कि अगर कोई एक्सिडेंट होता था तो लोग पहले मेंबर पता करते थे कि भाई इसमें किसकी गलती है इंजिनियरिंग का फेलियर है सिगनल का फेलियर है टाफी का फेलियर है इसी में लोग लगे र इसे पूरा का पूरा क्या होगा सेट अप में एकता आएगी और उससे जो हमारा रेलवे का जो निटवर्क है वो और भी पढ़ियां से आगे काम कर पाएगा और रेलवे में खास कर कर जो आज की तारीख में हमें शक्ता है कि जहां जहां हमारे जो पुराने बहुत प्रजेक कर देंगे तो निश्चित रूप से उससे ट्रांस्पोर्टेशन में फाइदा होगा और हम लोग जो है जो हमरा जो प्रफिक पब्ली का जो भी है वो भी बढ़ेगा और इसमें मैं आपको चाहूंगा एक प्रजेक्ट का नाम देना वो खास करके जो हमारा पटना जो हमार कि बात है सिकपूरह से निवरा लाइन उसमें आपको दन्यामा से बिहात्ष ri तक उसका पूरा का फूरा फुर हो गया तेन चल रहेगी बाकी में काम बचा हुआ है अगर उप कर देंगे तो आपको जो है एक थाइड लाइन जो है पत्ना में मिल जाएगी आपको पत्ना के बाहर और उससे काफी फाइदा हम लोगों को होने वाला है और एक बात के लिए और बितमंत्र जीव आपको बधाई देना चा और इससे जो है क्या होगा दिखिए हमारा बिहार का क्या है बिहार में हमारा human resource है water resource है और हमारा पूरा का पूरा heritage है अगर अब दुनिया का इतिहास देखेंगे बिहार का इतिहास उसमें खास स्थान रखता है आप जानते हैं साइक्लोपियन वाल है दुनिया में या तो किवोमेटर पहाय के उपर बनाए गया हमारे मुख्मंत्री मानने नितिस वागों ने उसको साइट के लिए लिखा है और आप जान रहे हैं विहार में जितने भी हमारे जगह हैं पुरा का पुरा जिसको प्रिहिस्टॉरिक कालकते हैं हमारे रामिला सवागों वैठे हुए च अधियेचर हैं बहुत पुराना है चीरांध है प्रिह इस्टॉरिक साइड का है अगर आप पुरा का पुरा मोरें मगत पुरा जाएड का देखेगा बहुत सारे साइड है नालंदा एक इनिवरसिति आप देखिए नालंदा है वेकरम सिला है उधन पुरी और य Ale important ते याल में खुदाई हुई थी, चौथी नुम चुदी थी, लेकिन पांच साल से थुड़ा वो बंध है, उस पर देखना चाहिए, और मेरा अनुरोध होगा, कि जो इंसुट आप खोलने जा रहे हैं, इस इंसुट को आप बिहार में खोलिए, और अगर जरूरोध समझे, तो नालं जो इंसुट से बहुत फाइदा होगा, हमारे इतिहास, हमारे देश का जो एक बिरासत है, सांस्कृतिक बिरासत, उसको ठीक से वहां बताया जा सकेगा, इसके लिए मैं चाहता हूँ, कि वह इंसुट बिहार में बनना चाहिए, दूसरा, आपने पहलिवार आपको फिर इंवेस्टिकेशन है, वो बदल गया है, पुराना इंवेस्टिकेशन अब नहीं है, आज की ताडिक में जतनी टेकनोलजी आ गई है, और इसके लिए आपने की है, खास कि फॉरहरे साइंस के इसके भी आपको बहुत भाँद देते हैं, बहुत-बहुत बधाई देते हैं, इसके साथ ही एक बहुत ही जो महत्पुर्ण बात हुई और वो बात क्या है जो खास करकर जितने हमारे टेक्निकल इंस्च्ट हैं और खास करकर हमारा जिसको आप बोलते हैं आज की तारीक में जो हमारी ग्रामीन संस्था हैं और जहां पर आज आप टेक्टनॉलोजी ले जा रहे हैं पूरा का पूरा उसको डिजिटल कर रहे हैं इस बहुत चीज कीम है कि आज आप देखें कि ग्रामीन इलाके में जितने भी हमारे चायो पंचायत हो हमारा पीएचसी हो पुलिस स्टेशन हो आगना वारजी सेंटर है सबको आप जोडने जा रहे हैं और ऐसे जोडने जा रहे उसके लिए भारत नेट में आपने 6,000 कोड का प्रिश्टा किया है इसके लिए भी वित मंत्री जिए आपको बधाई देते हैं क्योंकि आप जान लीजे आगे आने वाले समय क्या है पुराना समय नहीं है आप आगे आने वाले समय क्या है रटिफीृसी इंटलिज दिया है और पहली बार बजट में क्वांटम टिकनोलोजी का मिशन बना करकर के आपने उसमें आठ हजार क्रोड का प्राइब दान किया है इससे हमारे देश में पूरा का पूरा एक नया जो कहते है विस्टा उसका पूरा का पूरा लोगों के लिए मिलेगा और जिवाओं के कितना अच्छा काम किया मैं बहुत बढ़ाई देना चाहता हूं कि पाहली बार आपने सेंट्रलाइजड नैशनल रिकूटमेंट एजंसी बनाने का फैसला किया और आप देख रहें ग्रामीन बच्चे जो होते हैं उनकी क्या परशानी होती है उनको जाना होता है सब के लिए आप eligibility test लेंगे और इसके आधार पर recruitment करेंगे इसके मैं बहुत बहुत बढ़ाई देना चाहिए और साथ ही इसके साथ ही मैं कई बार बोल चुका हूं फिर मैं कह रहा हूं कि गुरूप B तक आधानिय प्रधान मंत्री जिने इंटर्वीव को खतम कर दिया उसक इंटर्वीव के प्रोस्टिंग्स को आप वीडियो कराईए जिसे बच्चों को यह न लगे कि मेरे साथ ना इंसाथ ही साथ ही एक बहुत अच्छी बात प्रधान मंत्री जिने किया था कि बच्चों को बता रहे थे कि परिच्छाक्स में टेंसन मुमत रही आज जितने हमा हमारे competitive examinations देते हैं जितने हमारे बच्चे होनके मन में क्या चिंता रहती है चिंता रहती है एक बच्चों में और खास करके campus में किसी प्रकार का बच्चों में तनाव परिच्छा में बैठने के लिए ना हो इसके लिए attempts की संख्या खतम कर देते हैं बच्चों को जब इच्छा हो जो competition देना चाहे उसको इस बात का एसास नहो कि चुकि हम इस समाज में पाईदा हुए साब इसलिए हम परिच्छा नहीं दे रहें चुकि वह attempt लेगा किसी प्रकार के आरक्छल मुसकी कोई दखल नहीं हो तो यह भी मैं चाहू कि जिस रास्ते पर आप चलें उस रास्ते पर चलिए और हम लोगों का सपना क्या है कि हिंदुस्तान को सर्व स्रेश्ट राष्ट बनाना पांच ट्रिलियंड डॉलर का एकवानवी बनाना और यह तभी संबब है जब आपकी सोच पॉजिटिव होगी आपकी सोच में आसा होगी आपको लगेगा कि भविस हिंदुस्तान का है जो है तो हम लोग प्राप्त करेंगे बहुत बहुत बहुत